So hello guys, welcome to the episode number six of Facebook video ad series. ठीक है, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, आज के एपिसोड में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप GIF इमेज क्रिएट कर सकते हो, ठीक है, प्री, प्रीमियर प्रो के हेल्प से। ओके, तो अभी बिना टाइम वेस्ट के चलते हैं हमारे लैपटॉप में। लेकिन अगर से आपने कैसे आपको Facebook video ad एडिट करना है वो वाला वीडियो नहीं देखा तो मैंने पिछले एपिसोड मतलब एपिसोड नंबर फाइव में वो सब प्रीमियर प्रो पे कवर किया था, ठीक है। तो अभी अपन सीखते हैं कि कैसे आपको GIF इमेज बनानी है करके। ओके, सो यहाँ पर हम हमारे लैपटॉप में हैं, हम हमारा प्रीमियर प्रो खोलेंगे, ओके, और न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर उसको नाम दे देते हैं GIF इमेज, ठीक है, और उसको लोकेशन दे देते हैं वो फाइल को, और ये एडिट का ही लोकेशन दे देते हैं उसको, और उसको ओके, बाकी ऐसे ही रहने देना अपने को, ओके करते हैं, ठीक है। ये हो गया, वापस से अपना ये सब खुल गया। मेक श्योर कि आप कलर में हो, ठीक है। फिर अपना एक कोई भी एक वीडियो लेंगे अपने प्रोडक्ट के रिलेटेड जो भी अपने पास में है, ये वाला है अपने पास, इसको अपन उठाएंगे, यहाँ पर इंपोर्ट करेंगे, ठीक है, और यहाँ से इसको इधर इधर इसको ड्रैग करेंगे, ठीक है। ये इफेक्ट कंट्रोल्स में है, ठीक है, इसको ड्रैग कर दिया अपन ने, एक सेकेंड, ठीक है, ये वीडियो यहाँ पर आ गया, ओके। इसको मैं इधर कर रहा हूँ, अपन इसको कम ज़्यादा कभी भी कर सकते हैं, ठीक है। सो या अभी अपन इधर आ गए। अभी अपने को GIF इमेज बनानी है, बराबर। मैं वॉल्यूम कम कर रहा हूँ, ठीक है। तो GIF इमेज में वॉल्यूम की कोई ज़रूरत होती नहीं है, म्यूजिक की कोई ज़रूरत होती नहीं है, बराबर। तो इसको अपन यहाँ पे क्लिक करेंगे, इसको राइट क्लिक करके अपन अनलिंक करेंगे, अनलिंक, राइट क्लिक करके अनलिंक करेंगे। फिर यहाँ पे म्यूजिक के लेयर को अपन डिलीट मारेंगे। बाय द वे ये पूरा लेयर वगैरह ये सब कुछ क्या है, अनलिंक वगैरह क्या है, मैंने पिछले वीडियो में पूरा कवर किया है, आपको वो वीडियो देखना ही पड़ेगा, ठीक है। फिर उसके बाद में सिंपल है कि मैं इसको थोड़ा सा जूम करता हूँ और मेरे को देखना है कि मेरे को वीडियो का कौन सा पार्ट चाहिए मेरे GIF इमेज के लिए जो मैं मेरे product page पर डाल सकूँ, ठीक है। तो मेरे ख्याल से भाई ये वाला पोर्शन यहाँ से देखो, ये जो पोर्शन है इतना, ये सही है मेरे लिए, ठीक है। मेरे को इतना पोर्शन सही लग रहा है, ठीक है। तो मैं इसको और थोड़ा सा जूम करता हूँ, ओके, ये देखो, बस मतलब एक ही इसमें बता दे रहा है कि डबल साइडेड यूज, बराबर। तो मेरे को सिर्फ इतना ही पोर्शन चाहिए, double sided use, that's it. तो मैं यहाँ पर जाऊँगा, ये फ्रेम पर, यहाँ पर, यहाँ पर डबल साइडेड यूज, बस ये यहाँ से यहाँ पर मैं रेजर टूल उठाऊंगा, इसको कट करूँगा, वीडियो को चालू करूँगा, बस हो गया। मेरे को इतना ही पोर्शन चाहिए, बहुत कम से कम पोर्शन लेना पड़ता है अपने को GIF इमेज के लिए, ठीक है। फिर यहाँ पर भी कट मारूंगा, फिर ये एरो टूल सिलेक्ट करूंगा, ये वीडियो को बा, जो बा, बाकी का वीडियो उसको डिलीट मारूंगा, इधर का भी वीडियो डिलीट मारूंगा, ठीक है। जूम करता हूँ इसको ऐसा और इसको उठाता हूँ, इसको स्टार्टिंग में रखता हूँ, ठीक है। फिर इसको इधर रखता हूँ, ओके, और थोड़ा सा जूम करता हूँ। अभी अपने पास में वीडियो का इतना ही पोर्शन है, देखो एक सेकंड और फिर पाँच मिली सेकंड का, ठीक है, देखो इतना ही है, इतना ही पोर्शन है अपने पास में, ठीक है, उससे ज़्यादा नहीं है। तो अभी इसको मैं प्ले करता हूँ तो देखो यहाँ पर बंद हो जाएगा वीडियो। तो अपन क्या करेंगे, इसको प्रीव्यू करने के लिए यहाँ पर लूप का एक ऑप्शन होता है, ठीक है। अगर से आपके इसमें ऑप्शन नहीं है तो आपको राइट यहाँ पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपको इस ऑप्शन को सिलेक्ट करना होगा, ओके। तो वो ऑप्शन यहाँ पर आपको खुल जाएगा। इसको ओके करता हूँ। तो अभी मैं ये इस पर क्लिक करने के बाद में इस पर यहाँ पे क्लिक करता हूँ और अभी देखो बैक टू बैक प्ले होगा। देखो देखो सही लग रहा है GIF इमेज, ये सिर्फ प्रीव्यू है, ठीक है, ये लूप पर क्लिक करना जरूरी नहीं है, सिर्फ ये प्रीव्यू है। देखो मेरे ख्याल से ये GIF इमेज बेटर है भाई, सबसे बेस्ट है, ठीक है। GIF इमेज में आपको अगर से आपका लोगो डालना हो तो वो भी आप कर सकते हो, सिंपल है। यहाँ पर जाएंगे अपन, अपना लोगो देखेंगे किधर है, ये वाला योर स्टोर लोगो, इसको उठाएंगे, इसको यहाँ पर रख देंगे, ठीक है। ये बहुत लंबा हो चुका है लोगो, तो इसको अपन क्या कर सकते हैं कि इसको अपन ये थोड़ा सा जूम इट करके इसको कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, बराबर कम कर देंगे इसको, इतना ही रखना है अपने को लोगो। और देखो अभी, ठीक है, लोगो को अपन यहाँ पर क्लिक करेंगे और इसको स्केल, यहाँ पर इफेक्ट कंट्रोल्स में से इसको स्केल कम करेंगे और लोगो को राइट साइड में लगेंगे और कम कर देंगे इतना, ठीक है। आप इसको भी ब्रांडेड बना सकते हो GIF इमेज को आपके लोगो डालकर, हो गया। देखो भाई दैट्स इट, ठीक है। कंट्रोल एस करेंगे। अभी इसको डाउन कैसे एक्सपोर्ट करना है, फाइल में क्लिक करेंगे, आपका GIF इमेज बन चुका है। एक्सपोर्ट पर जाएंगे, मीडिया में जाएंगे, ठीक है। यहाँ से देखो अभी यहाँ से चीज़ चेंज होती है। ये H dot two six four ही आपको एक सेकेंड यहाँ नहीं, यहाँ पर क्लिक करके आपको इसको एनिमेटेड GIF करना है, ठीक है, एनिमेटेड GIF, और इसको फिर ऐसे का ऐसे ही रहने देना, अभी बाकी कुछ चेंज नहीं करना है। फिर यहाँ से आपको फाइल लो, वीडियो लोकेशन अपना GIF लोकेशन सेट करना है कि कहाँ पर आपको GIF इमेज डालनी है। मेरे को इमेजेस में डालना है मेरा GIF, GIF नाम दे देता हूँ, ठीक है, और सिलिकॉन बैक स्क्रबर, बस ये हो गया मेरा GIF का नाम। सेव करूँगा इसको और इसको ये यहाँ से एनिमेटेड GIF करना, बाकी ऐसे का ऐसे छोड़ देना, ठीक है। और आप एक काम कर सकते हो कि देखो ये अभी जो फाइल है कि नहीं, मैं इसको एक पहले एक्सपोर्ट करता हूँ, ठीक है। आपको GIF इमेज दिखा देता हूँ कैसे दिखती है। एक्सपोर्ट कर लिया मैंने, एक्सपोर्ट हो चुका। यहाँ पे जाएंगे अपन, देखेंगे इमेज, इमेजेस में GIF, देखो हो गया भाई, GIF इमेज बन गया। लेकिन कभी-कभी जब आप इसको शॉपिफाई पर अपलोड करेंगे तो ये अपलोड नहीं होगा, क्योंकि मेरे ख्याल से शॉपिफाई को दो एम बी के नीचे का या दस एम बी के नीचे का ही GIF इमेज लगता है, और जितना कम करेंगे उतना बेटर है। तो ये यहाँ पर जब क्लिक करोगे तो दिखता है आपको कि देखो six point three M B का बन चुका है। इसको अपने को और कम करना है। आप जैसे ही इसको ये कर लेते हो, यहाँ पर एक्सपोर्ट कर लेते हो, तो उसके बाद में आपको करना ये है कि गूगल पर जाना है और GIF online free compressor ऐसा आपको सर्च करना है। तो आपके सामने गूगल पर बहुत सारे रिजल्ट्स आ जाएंगे। आप किसी भी इसमें जाओगे, आपका ये इमेज डालोगे और वहाँ पर आपको दिखता है कि कितने एमबी का आपको उसको करना है करके, तो उसको आप कम कर दोगे तो वो सिंपल में आपका साइज उसका कम हो जाएगा, मतलब वो कंप्रेस्ड हो जाएगा, ठीक है। तो वो थोड़ा सा क्वालिटी उसकी ख़राब हो जाएंगी, लेकिन ठीक है भाई, नहीं तो शॉपिफाई डालने नहीं देगा अपने को, ठीक है। तो वो उतना आपको गूगल पर जाकर करना होगा। ये इमेज को वहाँ पर अपलोड कर दो गूगल पर जाकर, जो भी मैंने बोला कि गूगल पर आपको जाना है।
और G I F compress image online ऐसा कुछ डालना है आपको आपको सिंपल में आप वहाँ से उसको कंप्रेस कर सकते हो इमेज को, ठीक है। और उसके बाद में आप उसको शॉपिफाई पर आपके अपलोड कर सकते हो। इस तरह से अपना जी I F image बनता है भाई लोग, ठीक है। अभी मैंने देखो Facebook video ad भी कवर कर लिया एपिसोड नंबर फाइव में, एपिसोड नंबर सिक्स में मैंने कवर कर लिया कि जी I F image किस तरह से बनाना है। अभी रह जाता है अपना थंबनेल और उसके बाद में अपनी सीरीज हो जाती है खत्म। ओके, सो अभी नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको थंबनेल कैसे बनाना है with the help of Photoshop, ठीक है। फोटोशॉप में बहुत से ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं, मैं आपको सिंपल तरीके से सिखाऊंगा फोटोशॉप को कैसे यूज़ करना है करके। So that's set for this video guys. I hope आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर से पसंद आया तो लाइक जरूर करना और कमेंट जरूर करना, ठीक है। और अगर से आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना याद से। और अगर से आपने इंडियन ई कॉम या फिर dropshipping का पूरा प्लेलिस्ट नहीं देखा है तो वो याद से देखना, थर्टी एपिसोड का पूरा प्लेलिस्ट अवेलेबल है और वहाँ पर आप काफ़ी ईजिली ये बिजनेस को पूरी तरह से सीख सकते हो। ओके, सीख सकते हो। Yes, so that's it for this video guys and see you in the next one.